भी ताट स्ट्रड़ी में बात करेंगे R.U.H.S. जो B.A.C. नर्सिंग होता R.U.H.S. B.A.C. नर्सिंग B.A.C. नर्सिंग जो आपका सेलेबस है उससेलेबस के बारे में बात करेंगे और बेस्ट बुक आपके लिए कौन से रहने वाली है उसके बारे मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ तो वीडियो एंड तक जरूर देखना और वीडियो आपको अच्छा लगता है लाइक जरूर करना, सेर जरूर करना क्योंकि कल मैं क्लास ले रहाता है तो क्लास लेते टाइम में जिवन स्टेंट का कमेंट आ रहते है कि सर आप गलत पढ़ा रहे हो ठीक है, मैं तो मैं गलत नहीं पढ़ा रहता मैं आपको सेलेबस की अकोर्डिंग ही पढ़ा रहता लेकिन उनको भी तोड़ा था डाउट है तो मैं उनका डाउट क्लियर कर देता हूँ कि सेलेबस क्या रहने वाला है इसा होगाता है, पहले सबसे पहले बात कल ताहबुजी हो गया, प्लांट फिजियो जी हो गया ये सब क्या पहले आपको 11 बुक्स में देखने लेकिन जब से और बीसे बुक्ष आई हैं और बीसे वाली जो बुक आई है इस में इसमें ये दोनों टपिक में जोड़ दिये 12 वालि बुक्ष में कर दिये 12 वाली बुक्ष में एड कर दिये ये ओपीसिल वेबस चैलेबस देख लेना आप कोई किसी का डाउट नहीं होना चाहिए मैं लिंक enforcement की किया syllabus रहने वाला है और किसी का कोई डाउट नहीं होना चाहिए 용रtonusta to सेक्षेंग सेजन पर जाना है उसके बाद साइसे पर करना है क्लिक करते अब आपको मैं बता दू, आपके लिए बेस्ट बुक की पहले बात कर लेते हैं, तो बेस्ट बुक अपनी आईरी है, इस्टडी वी देव की जो बेस्ट बुक है, वो आपके लिए बहुत ही बेस्ट रहने वाली है, आप अरियंत की बुक्स या किसी अधर बुक से अब इसको आपको खरीदना के से खरीदने के लिए मैं बाई बुक के लिंक नीचे डिसक्रिप्शन में दे दूँगा, या फिर अभी ऑनली बायो और फिजिक्स की बुक सी एलेवल हैं, बाय की केमेस्ट्री और जो एमसी की नोट्स होंगे, वो जल्दी आपके लिए आप इनको खरीदने के लिए लिंक डिसक्रिप्शन में मिल जाएगा, प्राइज में आपको बता देता हूँ, एदि आप ओनली बायो खरीदते हो, बायो बुक खरीदते हो, तो कितने की पड़ेगी बायो बुक, एक सो नबर रुपे की पड़ेगी, ओनली आप बायो एबुक खरीदते हो, आप लेकिन इनको बायो बुक में एक आप उसे डाउंलोड नहीं कर पाऊँगे, आप इस भावन में देख सकते हैं, ऍला। seres नहीं कर पाऊँगे, कई से नहीं कर पाऊँगे, कुछ भी नहीं कर पाऊँगे, उसकी प्रायज ए 99 रुपेज, तो आप बायो ब बुग भी खरीज सकते हो और आप क्या खरीज सकते हो बुक भी खरीज सकते हो जो यह पराइज रहेगो अगर उनली पर इंद तो श्ड़ीफ की रहते हो त hou और अकर उसके प्रिजशक्स की रहते हो तो उसकी प्राइज कि रहेगो रिएस्ट ये वाली फिजिक्स ऑपूरी ब्क्स और चाल झोर ऑने वाला ूहीं और है चाहर फे कीah हाज़ा घंडर टक पहूंच चुकी हैं जिनकी नहीं पहुंचीوع दिन में पहुंँ जाएगी तो जिन्स प्रेंट्स में ओडर किया था वो सभी अभी से लग जाईए तैयारे में उनके लिए डेली फिजिक्स क्लास से स्टार्ट होई चुकि फिजिक्स क्लास में इतना जवर्दस पढ़ाया जा रहा है कि आपको कई बार पढ़ने की ज़रफ नहीं है जोने पर आप उस पीडेप को नहीं ओपन कर सकते तो यह आप दियान रखना अगर ईबुक खरीदे तो सो समझ के खरीदना और बुक खरीदे तो आप खरीद सकते हो आपके घर तक पहुंचा दी जाएगी ठीक है दोनों बुक्स बहुत ही बेट रहने वाले हमारी फिजिक पर यह रही बाइब साइड विए सिर्फ को और को रिए ही बागी है तो इसी के अकोडिंग देख सकते हो आप कोई खेग से लिए फेक से लिए बाइबस नहीं है मैं से लिए इस दिखांगा जो आपके तसलिके लिए मैं इसको फिर से डाउनलोड करता हूं और इसमें आप इसी का मसलेबस नोजार गुनिस के एकजाम के अकोडिंग Dobis जो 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 सेलेबस रहता उसके अकोडिंगी सेलेबस रहने वाला है तो यह टोपिक ओनली यही टोपिक है फिजिक्स के जो आपके आर उचेस में आने टोटल सेवंटी पेज हमारी फिजिक्स की बुक्स में रह रहा है एक सो सोला पेज आपके बायलोजी की बुक्स में अब किसकी बात करते हैं आप के्मेस्ट्री आप बायो की अपना आ चाहिए आता है के मिश्ट्री आती है तो के मिस्ट्री की बात करते हैं यह टोपिक है जो आपके आर उच्छेस नर्सिंग इंट्रेज एक्जाम में आएगा इनसे बार कोई आरेचेस एंट्रेज एक्जाम में दूसरा नहीं आएगा तो आपको पढ़ना है और आपको लगता है तो आप नहीं पढ़ा रहा है तो आप नहीं भी पढ़ो तो फिर आपकी इच्छा है बाकि मैं आप डिफेक्ट जहां प्रोब्लम आती है इस्ट्रेंट्स को फिजिक्स और केमिस्ट्रिम ठीक है ट्वैल्थ ओनली ट्वैल्थ द्यान रखना अगर करते हैं बायो में अब अगर बायो की बात करते हैं तो पहले बात कर लेते हैं आर्बी एसी में ठीक है यहां लिखते हैं आर्बी एसी एक मिनट ठीक है हो गया है इसको इदर है ठीक है यहां दो लाइने खिंच लेते हैं अपन ठीक हो गया तो यहां पर यह हैं आर्बीएस्टी के अकोडिंग ठीक है और यह ए NCRT की अकोडिंग ठीक है आपको NCRT से पढ़ते हो बाईयो में तो कौन सा टोफी कहां पढ़ने पढ़ेगा तो यह है पादब और यह पढ़ना पढ़ेगा आपको ट्वैल्ट की RBC पुक्स में, ये भी आपके ट्वैल्थ की RBC पुक्स में ही हैं पादप कारी की दोनों अन्म की plant physicalology ये कहां पढ़ने को मिले आपको ये पढ़ने को मिले आपको 2012 की RBC पुक्स में और 11th की NCRT में आपको पढ़ने को मिले गा जेव प्रोधोगी कियानिकि बायो टेकनोलोजी बायो टेकनोलोजी आपको पढ़ने को मिलेगा ये भी 12th की RBC बुक्स में और ये भी 12th की NCRT बुक्स में दोनों मिल जाएगा ये टोपिक के आर्थिक वनस्पति विग्यानियो माननों कल्यान तो ये टोपिक आपको कहां पढ़ने को मिलेगा ये पढ़ने को मिलेगा आपको 12th की RBC में NCRT में ये टोपिक नहीं है किसमें नहीं है NCRT में ये टोपिक नहीं है जो आर्चिस के सेलेबस में टोपिक नहीं ह Human Physiology दोनों एकाई जो किसमें पढ़ने को मिलेगा आपको 12 की RBSC में पढ़ना पढ़ेगा और NCRT के 11th RBSC 11th books में पढ़ना पढ़ेगा यह यह Plant Physiology और Animal Physiology दोनों किसी में है यह 11th के NCRT में NCRT में तो वेसे RBSC पढ़ते हो तो 12 में आपको सब मिल जाएगा Human Embryology चलो यह 12th में ही पढ़ने को मिलेगा आपको RBSC में भी और NCRT में इसमें पढ़ना पढ़ेगा Genetics, Genetics का आपको पता है इसे कि यह भी 12th में ही पढ़ना पढ़ेगा और 12th ही NCRT में आपको पढ़ना पढ़ेगा इसमें कुछ czasu की च्विख वाला है यह तो पूरा तो पूरा का पूरा चैप्टर करते हाने दोर लेकिन इसका हाप की के बारे में मिलेगा ना कि पूरा आशा मिलेगा कि जो तुछ में आपको डेखने मिलेगा तो आपको कुछ नहीं करना सेले बस RHS के लिए आपको बस books खरीद लेनी है RHS nursing enter the exam के लिए आप करना चाहते हो तेयारी तो books खरीद सकते हो 32 नमबर आपके physics के cover में करवाऊंगा physics के और bio की रही बात bio की बात रही तो bio में 32 नमबर cover करवा देगी और आपने भी नहीं देखा हो ता आप एक बार दुबारा से देख लेना और समझ लेना इसको मिलते है नेक्स्ट वीडियो में और class जरूर लेना तीन बज़े जो class होगी physics की वो जरूर अटेंड करना physics की तीन पीम पर आपकी डेली class होती physics की उसको जरूर अटेंड किया करो दन्यवाद